आप सभी का मेरे यूटुब चैनल जिके कॉमा मैथ हैस में स्वागत है यह नदी धारा समंदी प्रस्ण है प्रस्ण है एक मोटर बुट खड़े पानी में 10 किलो मीटर पर दी घंटा की गती से चल सकती है वही नदी में 91 किमी अनुपरवाह चली और वही लोट आई उसे कुल 20 घंटे लगे नदी के परवाह की गती क्या है कह रहा है कि यहां से यहां तक मोटर बुट गई जिसकी दूरी 91 किलो मीटर है और यहां से यहां तक फिर वापस चली आई आने और जाने में उसे 20 घंटे लगे इस्ठिर पानी में मोटर बुट की जो चाल है 10 किमी परती है तो कवरा है कि नदी का परवा यानि धारा का परवा है कि गती क्या है यह निकालना है अब प्रस्ट के अंशार देखेंगे माना नदी की गती एक्स कीमी घंटा प्रस्ट से एक आनवे किलोमीटर जाता है दस किलोमीटर परदी घंटा की स्थिर पानी में और परवा नदी के परवा जूट जाएगा प्लस 91 किलोमेटर आता है इसमें से परवाह की गति घठ जाएगा ब्राबर कितने गंटे में 20 गंटे में आने जाने में इसको समय लगता है अब इसका LCM निकालेंगे इस दोनों का 10 स्क्वार माइनस X स्क्वार 91 10 माइनस X यह इससे यह यहां जाएगा प्लस 91 10 प्लस X बराबर 20 अब 910 माइनस 91 X प्लस 910 10 प्लस 91 X बराबर 20 यह इधर आ जाएगा तो 100 माइनस X स्क्वार अब 100 माइनस X स्क्वार बराबर 91 X प्लस में है यह माइनस में तो यह कट जाएगा यह और यह जूट जाएगा तो 1820 बटा 20 इसको इसतर लिख सकते है अब इससे यह कट जाएगा इससे यह इससे यह कटेंगे 91 माइनस X स्क्वार बराबर 91 माइनस X स्क्वार बराबर 91 माइनस X स्क्वार बराबर 91 माइनस 100 अब माइनस X स्क्वार बराबर 91 में से 91 गटेगा तो माइनस 9 आएगा अब माइनस माइनस कर जाएगा एकस रूट में करेंगे इसके स्वाइधर जाएगा रूट में हो जाएगा एकस बराबर थीरी गुना थीरी रूट में तो क्या होगा X बराबर एक निकल जाएगा थीरी तो यह तीन क्या हो गया यह नदी के परवाह की गती निकला क्या निकला यह नदी के परवाह की अत नदी के परवाह की गती बराबर तीन कीमी घंटा यही निकलना था प्रस्ण में प्रस्ण में कह रहा था ना कि नदी के परवाह की गती निकलने के लिए यही हमने निकला है दोस्तों इस तरह के प्रस्णों को बनाना बहुत आसान होता है उस्तो यह भी नदी अवम धारा से सम्मंदित प्रस्ट ने जो SSC और BPSC में पूछा गया हुआ है प्रस्ट ने एक नाव आट घंटे में धारा के विप्रित दिसा में 40 किमी चलती है तथा छो घंटे में धारा के अनकूल 36 किमी चलती है सांत जल में नाव की चाल क्या है कराय कि यह नाव है यह आट घंटे में धारा के विप्रित दिसा में 40 किमी चलती है तथा छो घंटे में यही नाव धारा के अनकूल 36 किमी चलती है तो सांत जल में नाव की चाल पूछ रहा है इसके लिए एक सुत्र होता है शांत जल में नाओ के चाल बराबर 1 बटा 2 A पलस B अग इसी पे हम इस प्रस्ण को हल करेंगे टू ये टू ए क्या है चालिस आठ घंटे में धारा के विप्री दिशा में चालिस किमी पलस 36 किलोमीटर 6 घंटे में अब इस दोनों का एलसियम निकालेंगे टू इसका एलसियम लेंगे 24 होगा आठ से में भाग देंगे तीन आगा चार से गुना करेंगे एक सो बीस पलस छो से से में भाग देंगे चार चार चातिस में गुना करेंगे एक सो चवालिस टू इसको इसको जूर देंगे 264 इस से इसको काटेंगे 11 मरतवे कटेगा यानि 11 बटा 2 अग 2 से इसको काटेंगे तो 5.5 कीमी घंटा क्या होगा? 7 जल में 9 की चाल होगा 5.5 कीमी घंटा यही निकालना था इस प्रस्ण में इस तरह के प्रस्णों को बनाना बहुत आसान होता है मेरे चैनल पर आईए इस तरह के प्रस्ण इस तरह का डाइग्राम बना कर समझाये गए है आप आसानी से समझ सकते हैं और इस तरह के प्रस्ण 66 वी BPSC, UPSC, SSC, Banking, Railway, Seatnet सभी में पूछे जाते हैं धनवाद दोस्तों